यह नीचे शीर ऊपर पाउं करके क्या कर रहे है भाई यह क्या कर रहे है यह बड़ा वाला घंटा बिल्कुल करेक्ट टाइम दे रहा है तीन बच के दस मिनिट हो गए है यह दोके बाद दोस्त हैं मेरा मेरा बेटरी किया पहले डीजाइन देखिए कितना सुन्दर लग रहा त्याइं पहले त्याइम त्याइम और अधाव अधाव जया राव यह शना साथ हो गया टो टो आधान अधान विछ शुने बाद दी एंधाव यह पाई अधाव जाराह हूं आप रेडियो गरान आँग्स बार में में नहीं रोकूंगा ठीक है ठीक है तो गाइज मैं नाद होके तयार हो चुका हूँ गाइज आज का सिन कुछ ऐसा है आज आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा ओमान का सबसे बड़ा गोल चकर साथ में आपको देखने को मिलेगा ओमान की राजने मसकर का एक जाना माना गाडन रूशेल गाडन वहाँ पर पहुंचेंगे गाइज दोस्त मुझे आके हो वह थे मैं दुबाराश हो गया तो गाइज मेरी आँख लगे में पहले बहुत लेटा चुका हूं दोस्ता मेसेज भी आया था मेरे पास कि हमको और जारें गाड़ी लेकर आप निचे आ जाएगे आपको आपको पिक आप करके ले जाएंगे तो गाई जब मैं यहां से हूं उसके बाद यहां से चलेंगे रूशेल राउन और बोट रूशेल गाडन सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने में मिलेगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दिजिएगा बहुत मज़ेतार वीडियो होने वला है इस वीडियो की बिल्कु एन तक देखिएगा इसकी मत की दिएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दिजिएगा चैनल में पहले बारा आए तो निचे स्काइब को बटने उस बटन को दबा के मेरे चैन को स्काइब करते जीएगा अब मैं चलता हूं अपने रूम से बाहर आगा हूं लिकिन मुझे यहां से टेक्सी स तो यहां से तक्रीबान 6-7 km है जो मैं टेक्सी से जाओंगा तो गाइज चलो में जाकर मिलते हैं फाइनली अभी मैं टेक्सी में बैठ चुका हूँ अभी मैं टेक्सी के अंदर हूँ इसी टेक्सी में आगे जाओंगा देखिए वाइट कंदूरा में ये औरे भी लोग हैं ओमान के टेक्सी चाला के ओमान में टेक्सी सिरफ ओमानी लोग ही चला सकते हैं बाहर के लोग नही यह ओमान का सबसे बड़ा roundabout है, और यह इसे के पास में यहाहा है रूशेल गाडन भी यही पर ही है बहुत सुदर गाडन है, ओमान का बहुत अच्छा आपर बहुत अजा गाडन माना जाता है, रूशेल गाडन भी यहीं पर ही है, सब कुछ आपको इसी वीडियो में दिखा यह रूशेल गार्डन का पार्किंग है पूरा फुल है यह पार्किंग फिरी है यह कोई पेड़ पार्किंग नहीं फिरी पार्किंग है तो अभी मैं रूशेल गार्डन के जो मैं गेट पी हूँ मेरे पीछे देख सकते हैं यह रूशेल गार्डन है ओमान का सबसे बड़िय गार्डन के सकते हैं बहुत संदर गार्डन है अंदर जाके आपको दिखाऊंगा ये सामने देखिए पीछे मेरे ठीक बेकसाइड में देखिए इस गारण का अब मैं आशी अंदर चलूँगा उसके बाद दिखाऊंगा आपको अंदर करना जा रहा गाइज यहां मेरे दोस्त यह मेरे तीन भाई लोग भी मिल गए हैं तो इनसे भी मुलाकात काफी देर हो गई बेड्मिंटन भी इन्होंने खेला बेड्मिंटन का वीडियो साइध बढ़ोग नमस्ते हमारे नेपाली भाई लोग इन्होंने आप लोग को नमसकर आइनका नमस्का सुझ्काय कर लिजिएगा तो चलते हम गार्डन के अंदर हमारा सर को यूट्यूब चैनल सस्क्राइब कीजिए धैंकी सो माच ज्याइए अभी मैं रूशेल गार्डन के अं यह पर बहुत सारे पुब्लिक फेमली के साथ में गुमने के लिए आते हैं वह प्सकाइब सुंदर गाडन है तो अंदर का नजरा कैसा अंदर का सीन कैसा है आपको इसी वीडियो में देखाऊंगा इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा वीडिए पसंद आया तो लाइ रिके हैं कि गाइज रुशेल गाडन के अंदर हम तीन दोस्त एक साथ हैं चबी शर्मा भरस शर्मा कमल शर्मा तीनों एक ही विरादरी के हम लोग तीनों भाई एक साथ गुमने के लिए आए हैं यह पहले आए थे मैं बाद में आया हूं अभी अभी आया हूं यह दोके कि यहां पर घोड़ी के साथ में रद्ध भी खड़ा है इस रद्ध में बैटके मजा ले सकते हैं एक रियल देने के बाद आप घूम सकते हैं देखिए यह कोफी शोप है कि पूरे गार्टन के दर यह एक ही कैंटीन है यहां पर सब कुछ मिलता है जूच हो गया इस नेक्स चाहरे हैं पर मिलता है मेरे दोस्त कुछ ले रहे हैं यहाँ ने पता नि यह रहां हो यह देखिये यहाँ पर कुछ ले रहे हैं यहाँ जीओ और जीओ दिव नहीं प्यूंगा चुनगा पानी आपट शन्टा पानी ने स्नेक्स हो गेरा पॉपकॉन हो गेरा सब कुछ मिलता है यहां पर एक कोफी शोप है गाइज देखिए रूशेल गार्डन के अंदर कितना प्यारा मजार बना हुआ है आपको मैं जूम करके दिखाते हैं इसका डीजाइन देखिएगा बड़ा प्यारा डीजाइन देखिए कितना सुन्दर लग रहा है पहले यहां पर फ्वारा चलता था अब फ्वारा नहीं है यहां पर पूरा पानी फूल होके फ्वारा चलाए जाता था अब फ्वारा बिल्कुल नहीं चलता लेकिन मजार बहुत प्यारा है इस गार्डन के लिशुर हो अधर 4 लिए जाद तर यहां पर खजूर के पेड़ होते हैं इस घाड़न में जाद तर खजूर के पेड़ है और किसी फल के नहीं है सिर्फ खजूर के पेड़ है खजूर का शिजन है अगस्च, श्व्टमर में अगर सेप्टमर में ख़जुर पके बिल्कुल तैयार होते हैं इस समय तो फूस में फूल आने शुरू हो गए आपको जूम करके दिखा दूँगा भी फूल आ रहे हैं अभी खजुर में हो अधी क्या कर रहे हो क्या कर रहे हैं दोनों क्या कर रहे हैं पर लेष्टट यहां पर कुछ लोग घड़ी बग्गी का यानि घोड़े के साथ रत का आनन्द उठा रहे हैं एक रियल देने के बाद एक आदिमी का एक रियल लेते हैं और एक राउंड लगा के गुमाते हैं यहां पर सिंगल घोडा भी है और रत भी है आप जो चाहें उसका आनन्द उठा सकते हैं रूशेल गाड़न के अंदर आके इस गाड़न में चालोता भरिया लिए गिरिन डी है और घास को काटके इस परकार से डिजाइन बनाये गया है कि देखने में सुन्दर लगे देखे कितना सांदा डिजाइन बनाये गया है गास को काटके गाइज यहां पर मेरे दोस्त सिर्शासन कर रहे हैं आप देखेएगा सिर्शासन कैसे करते हैं यह देखे पूरा खड़े हो गए शिर के बल इसी को बोलते हैं शिर्शासन पेर चोड़े करना है कर लो थोड़ा सा यह देखो जी शिर्शासन बहुत जबज़स्तर के से किया है इनोंने वाओ मज़ा आ गया यह हमारे प्यारे अजीद दोस्त भरत पाद्दे नेपारी टोपी के साथ बहुत अच्छे लग रहे हैं वाओ भरत कैसा लगा गार्डन घुमते हुए अच्छा है ना और इंवार्मेंट भी अच्छा अभी इतना गर्मी नहीं है तो गाइज अब हम गार्डन चैनल बाहर जा रहे हैं तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजेगा बहुत जल्ड किसी ओर वीडियो में आपसे मिलेंगे अपना ख्याल लखेगा अपने परिवार का ख्याल लखेगा हस्ते रहेगा मुश्वरातीर रहेगा टेक क्यार बाइबाई बाई बाई